हेलो दोस्तो, हिंदी एंड वाई टिप्स में आप सभी का स्वागत है दोस्तो आपको फोन में सिर्फ एक सीकरेट सेटिंग को आउन करना है इसके बाद आपका मुबाईल वटसअप के सभी मेसेज़ेस आपको पढ़कर सुनाएगा जी हाँ दोस्तो, चाहे कितना भी लंबा मेसेज हो, चाहे कितना भी लंबा आर्टिकल आपको वटसअप पर आया हुआ हो चाहे फिर वो हिंदी में हो या इंगलीश में, आपका मुबाईल उस सभी मेसेज़ेस को पढ़कर सुनाएगा अगर आप फेस्बूक, इंस्टाग्राम, ट्यूटर वगरा के मेसेज भी सुनना चाहते हैं तो आपका मुबाईल सभी मेसेजेस, सभी आर्टिकल आपको पढ़कर सुनाएगा जी हाँ दोस्तो, अगर आपको न्यूस पढ़ना पसंद है अगर आप नए हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजे साथ में बेल आइकोन को दबा कर इसे औल पर सेट कर दीजे ताके आने वली सभी वीडियो की जानकारी सबसे पहले आपको मिल जाए इसके बाद दोस्तो, आपको यहाँ पर एक कमेंट भी कर देना है सीक्रेट सेटिंग, इतना काम करके दोस्तो, आप जरूर से मुझे सपोर्ट कीजिए तो चलिए हम वीडियो को शुरू करते हैं तो दोस्तो, सबसे पहले आपको जाना है मोबाइल की सेटिंग में इसके बाद आपको जाना है एकसिसिबिलिटी सेटिंग में इसके बाद आपको जाना है text to speech setting में यहाँ पर आपको एक setting का button मिलेगा आपको इस पर click करना है इसके बाद आपको install wise data पर click करना है और जो भी आपकी language है आपको यहाँ पर उसे download कर लेना है जैसे के मैंने पहले से English India और Hindi India को download किया हुआ है कोई भी language download करने के लिए उस पर click करना है और यहाँ पर click करके उसे download कर लेना है ठीक है इसके बाद आपको back आजाना है back आने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको एक setting मिलेगी language आपको इस पर click करना है जो भी language आपने download किया है उसको यहाँ पर आपको set कर देना है नहीं मिलती है तो उपर सर्च का बटन होगा उस पर किलिक करके यहाँ पर सर्च कीजिए Select to Speak तो यह सेटिंग अगर आपके फोन में होगी तो आपको मिल जाएगी अगर नहीं होगी तो नहीं मिलेगी यह सेटिंग आपको मिली या नहीं मुझे कमेंट करके जरूर बताना ठीक है तो आपको इस सेटिंग को आउन कर देना है इस सेटिंग को आउन करने के बाद आपके मुबाईल स्क्रीन पर Accessibility सेटिंग का एक बटन आ जाएगा आप यहाँ पर देख सकते हैं ठीक है अब हम चलते हैं WhatsApp में अब दोस्तों यह मैसेज मेरा मुबाईल मुझे खुद पढ़कर सुनाएगा तो इसके लिए क्या करना होगा इस बटन पर एक बार किलिक करना है तो यहाँ पर एक pop-up लिग लेगा ठीक है अब दोस्तों इस message को select करना है कुछ इस तरह से आप देख सकते हैं अब यह message पढ़कर सुनाएगा जैसे के आप देख सकते हैं तो है ना दोस्तों useful setting तो इस पर तो एक like बनता है यार इस pop-up को हटाने के लिए आपको वापस से इस बटन पर किलिक करना है इसी तरह से दोस्तों आप facebook, instagram, tutor पर भी message को सुन सकते हैं ठीक है अगर आप कोई news सुनना चाहते हैं तो दोस्तों आपको उस page को open करना है इस button पर एक बार किलिक करना है और आपको यहाँ पर इसे select कर लेना है कुछ इस तरह से जैसे कि आप देख सकते हैं अब यहाँ पर हम language को change कर देते हैं कोई और language हम यहाँ पर सुन लेते हैं टीक है तो यहाँ पर मैं इन्हें एक English news ओपन की है टीक है इस button पर मैं किलिक करता हूँ और यहाँ से मैं message को select कर लेता हूँ तो दोस्तो कैसी लगी आपको यह setting मुझे comment करके जरूर बताना अगर दोस्तो आपको यह वीडियो थोड़ा सा भी पसंद आया है तो इस वीडियो को like जरूर कीजिए अगर दोस्तो आपको इस button को हटाना है तो आपको mobile की setting में जाना है और जो हमने select to speak की setting को on किया था उसे यहां से बन कर देना है तो यह button यहां से हड़ जाएगा जिसरकिया इसे कि यहाप देख सकते हैं यह button यह पर हड़ गया है अगर आप इसे और करेंगे तो इस यह button पिट assume पर आजाएगा तो दोस्तो अगर आपको ये वीडियो थोड़ा सा भी पसंद आया है तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिए वट्सब फेस्बुक पर शेर कर दीजिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए मिलते हैं अगली वीडियो में जब तक के लिए अपना क्याल रखिए टैंक यू